महागडबंदन वीना आरजीदी का कोई महागडबंदन नहीं 243 सब बटके तयार हो जाएगा जिसका जहां जानाधार रहेगा वहां मिलेगा अधिकार के लिए हर आदमी अपनी बात को रखता है पबलिक है सब जानती है किन के पास क्या है अधिकार के लिए हर आदमी अपनी बात को रखता है लेकिन जो भी कैंडिडेट दिये गए हैं वो हमारा जनाधार है और महागडबंदन वीना आरजडी का कोई महागडबंदन नहीं ठीक आपका जनाधार है लेकिन मांजी ने डिकलेर कर दिया मुके सहनी ने डिकलेर कर दिया तो कोई जनाधार तो तुटेगा सवाल है कि कोई जनाधार नहीं तुटेगा पबलिक है सब जानती है किनके पास क्या है इसलिए कौन क्या करता है इसके पीछे नहीं जाना चाहते हैं हम यही मानते हैं कि महागडबंदन के जो भी नेता हैं जो आज ब्यान दे रहे हैं और कई तरह की बाते बोल रहे हैं जब चार एनॉंस्मेंट हो गया है और कांग्रेस के परल्लामेंट और फिर विधान सबाका होगा तो निश्ची तुरुप से उसमें सभी नेता लोग जाएंगे कंडियेट के प्रचार के आप लोग बैठे नहीं है यह 243 अब बटके तयार हो जाएगा जिसका जहां जानाधार रहेगा वहां मिलेगा जिसने किसे जो निताब बोल बोल रहे हैं उस पर कुछ आप कहना चाहेंगे नहीं नहीं कुछ नहीं बोले हैं कुछ लोग बोल रहे हैं कि आर्जेडी के बिना भी गटबंदन क्या गया है भाई रेंदर जी का आपने सुन लिया है विधान सभा के पांच सीटों पर चुनाओं होना है देखने वाली बात यह है कि इस पर क्या कुछ पलटवार हो रहा है और क्या कुछ फिर उधर से जवाब निकल क्या रहा है लाइश्टी जेक्तर है हमारे चैनल को अपनी बात को रखता है आप पबिलिक है सब जानती है किन के पास क्या है